सो हाल ही में बॉलीवुड एक्ट्रेस अथिया शेट्टी और भारतीय क्रिकेटर KL Rahul शादी के बंधन में बंधे हैं। शादी के बाद कपल की कुछ फोटोज और वीडियोस सोशल मीडिया पर छाई हुई हैं, राइट? इसके बाद अथिया शेट्टी अपने लुक को लेकर भी बहुत ज़्यादा पॉपुलर हो रही हैं। Well, let me tell you कि अब एक्ट्रेस अथिया के पिता that is Suniel Shetty अपने mix martial arts reality show which is Q Might One Warrior Hunt से के प्रमोशन के लिए बहुत ज़्यादा बिजी हैं और उसी के लिए the Kapil Sharma show में पहुंचे थे। जी हाँ, शो में Suniel Shetty ने अपने दामाद that is KL Rahul के बारे में भी कुछ बातें की हैं और बताया है कि KL Rahul से पहली बार वो कब और कैसे मिले थे। He made quite some revelations. But ये सब जानने से पहले और डिटेल्स में आने से पहले, hello, I am Resham and you are watching DNP. Firstly welcome back to our channel. In case अगर अभी तक आपने हमारे चैनल DNP को सब्सक्राइब नहीं किया then what you waiting for, please कर लें। Thank you. So the Kapil Sharma show में राहुल से पहली मुलाकात पर Suniel Shetty ने बताया कि साल 2019 में पहली बार वो राहुल से एयरपोर्ट पर मिले थे। जी हाँ, इस दौरान ही सुनील को पता लग गया था कि KL Rahul भी उनके शहर मैंगलोर से ही बिलोंग करते हैं। जहां एक्टर Suniel Shetty को बाद में पता लगा कि KL Rahul उनकी बेटी अथिया को जानते हैं और दोनों की बातचीत पहले से ही चल रही है। साथ ही एक्टर Suniel Shetty ने शो में बताया, इस Kapil Sharma में बताया कि उन्होंने उससे पहली मुलाकात जो थी वो एयरपोर्ट में हुई थी और वो ये जानकर चौंक गए थे कि वो उनके home town that is Mangalore से ही बिलोंग करते हैं। जो Suniel Shetty उनके बहुत बड़े फ़ैन रह चुके हैं और ये देखकर खुश थे कि वो अच्छा कर रहे हैं इन his career. सो जहाँ Suniel Shetty ने आगे का इंस्टेंस बताया एंड ही शेयर्ड कि जब वो इस शॉर्ट मीट के बाद वापस घर आए और अथिया और अपनी वाइफ को ये पूरा इंस्टेंस बताया तो उन्होंने ज़्यादा कुछ नहीं कहा, that is अथिया और उनकी वाइफ ने ज़्यादा रिएक्ट नहीं किया, उन्होंने बस एक दूसरे को देखा। बाद में जो उनकी वाइफ है वो उनके पास आई और उन्होंने बताया कि अथिया और राहुल एक दूसरे को पहले से ही जानते हैं and there is something going on between them. इसके साथ ही Suniel Shetty ने कहा कि वो हैरान थे कि अथिया ने उन्हें इस बारे में पहले नहीं बताया था। वो खुश भी थे क्योंकि वो अथिया से हमेशा कहते थे कि वो एक साउथ इंडियन लड़के से दोस्ती करे, that is उन्हें हमेशा यही एडवाइस करते थे। राहुल का घर उस जगह से कुछ किलोमीटर ही दूर था जहां वो बॉर्न हुए थे, that is Suniel Shetty का घर और KL Rahul के घर में जो अगर डिस्टेंस की बात करें तो वो नहीं था। ये उनके लिए एक बहुत अच्छी बात थी और साथ साथ एक कोइंसिडेंस भी था। वेल, Suniel Shetty ने Kapil Sharma Show में बताया कि कैसे वो एयरपोर्ट पर मिले थे एंड वो इस बात से ही पहली बार इंप्रेस हो चुके थे कि उनका होम टाउन सेम था। ऑफ कोर्स वो करियर में बहुत अच्छा कर रहे थे and it was a good thing for him, but side by side वो इस चीज़ से भी थोड़ा सरप्राइज थे कि अभी तक अथिया शेट्टी ने उन्हें KL Rahul के बारे में नहीं बताया था। वेल, Suniel Shetty के इस रेवलेशन पर और अथिया शेट्टी एंड KL Rahul की जोड़ी पर आपका क्या टेक है? I would really want to know your take in the comment down below. And that was all for today's entertainment related segment. अगर आपको हमारा आज का कंटेंट और वीडियो पसंद आया then please don't forget to like, share and subscribe to DNP.
You can also follow us on Facebook, Twitter, Instagram. Keep loving us, keep showering your love, stay safe and keep watching DNP.